Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि गर्भवती महिला जब मतलब प्रेग्नेंट होती हैं, गर्भ में बच्चा होता है, तो कौन-कौन से ऐसे अंग हैं जो काले पड़ने लगते हैं। तो दोस्तों, गर्भ में लड़का होने के ये खास लक्षण होते हैं। अगर चैनल पर आप पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, हम लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करते हैं, ना ही इस चीज़ों को बढ़ावा देते हैं। हमारे लिए लड़का और लड़की दोनों ही एक समान है। यही बात हम आपको भी बोलते हैं। बेटा बेटी में भेदभाव ना करें, ऐसी चीज़ों को बढ़ावा ना दें। अपनी जिज्ञासा और उत्सुकता को कम करने के लिए इस वीडियो को देख सकते हैं और बेटी बेटों को सम्मान अधिकार बराबर दें उनको। तो दोस्तों, जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आप भी जानना चाहती हैं कि हमारे बेबी का जेंडर क्या रहेगा, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें। पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक भी कर दें। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा या जय भोलेनाथ अवश्य ही लिखें। दोस्तों, पहले लक्षण को बात करते हैं। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और अगर आपको चौथा मंथ चल रहा है, इस वीडियो को आप चौथे मंथ से देख रहे हो या आप तीसरे मंथ से देख रहे हो, दोस्तों तीसरे मंथ से लेकर नाइन मंथ तक अगर आपको ये चीज़ें नज़र आती हैं, कौन सी चीज़ें नज़र आती हैं? अगर आपकी जो नाभि लाइन है वो बिल्कुल डार्क हो गई है, ब्लैक हो गई है, काली पड़ने लग गई है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही होगा। तो दोस्तों बात करते हैं दूसरे लक्षण के बारे में। जी हाँ, अगर आपकी गर्दन, जी हाँ, अगर आपकी गर्दन काली पड़ने लग गई है, कालापन नज़र आने लग गया है उस पर, तो दोस्तों आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही पैदा होगा, यानी कि आप एक नन्हे मुन्ने राजकुमार को जन्म देने वाले हैं। तो दोस्तों बात करते हैं तीसरे लक्षण के बारे में। तीसरा लक्षण है, अगर आपकी जो नाभि बटन है वो काली पड़ गई है, बहुत ज़्यादा काली हो गई है, बहुत ज़्यादा डार्क हो गई है वो, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर अक्सर नाभि जो बटन होती है वो काली पड़ने लगती है। तो दोस्तों ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण की बात कर लेते हैं। अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे पड़ गए हैं, आपका मा जो फेस है वो काला पड़ने लग गया है, झाइयाँ हो गई हैं, रिंकल्स पिंकल्स निकलने लगे हैं, डार्क सर्कल होने लगे हैं, आपका ग्लो एकदम छिन गया है, काला पड़ने लगा है फेस, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक बेटा ही पैदा होगा, यानी कि एक लड़के की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों ये मैंने इतने सारे लक्षण आपको बताए, अगर इनमें से आपको एक भी दिख जाए तो समझ लो, यकीन मानो आपको एक लड़का ही पैदा होगा, क्योंकि ये लक्षण बहुत ही खास होते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।